स्टूडेंट्स, अब हम aerial survey, नया टॉपिक जिसको हिंदी में हवाई सर्वेक्षण बोलते हैं, इसको हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसके डेफिनेशन की, इसके परिभाषा की बात करते हैं। तो aerial survey ये एक तरीका है जिसके अंतर्गत हम पृथ्वी से संबंधित या जियोमेटिक्स या तो अथवा दूसरे प्रकार के इमेजेस यानी चित्र हम कलेक्ट करते हैं बाय यूजिंग, यानी इनका हम उपयोग करके एयरप्लेन्स, हवाई जहाज हो गया, हेलीकॉप्टर हो गया, यूएवीज हो गए या फिर दूसरे प्रकार के कोई एरियल मेथड्स हो सकते हैं। यूएवी जो है अनमैन्ड एरियल व्हीकल होता है, इसका फुल फॉर्म। इसका एग्जाम्पल है रुस्तम टू जो डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है, जो कि हमारे मिलिट्री में बहुत अच्छा सर्विस दे रहा है। तो हमारे लिए ये डेफिनेशन हो गया, यानी ये सीधा सा मतलब ये है कि हम हवाई सर्वेक्षण का मतलब ये है कि हम ऊपर एयर में रह करके वहाँ से इमेजेस कलेक्ट करना, फोटोज खींचना और फिर उनके ऊपर हमें ऑपरेट करना है, उनकी मदद से हमें अलग-अलग जानकारियाँ या डेटा निकालना है। ठीक है, तो हम यदि हम aerial survey की बात करते हैं तो इसके अंतर्गत दो टर्म आते हैं। इट इंक्लूड्स यही फोटोग्रामेट्री एंड फोटो इंटरप्रिटेशन। तो फोटोग्रामेट्री का मतलब ये होता है, ये एक ऐसी तकनीकी है जिसके माध्यम से हम फोटोग्राफ्स की मदद से मेजरमेंट लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास फोटोग्राफ है तो एक निश्चित स्केल से, मान लीजिए कोई दो पॉइंट्स हैं तो इनके बीच का जो डिस्टेंस है एक स्केल के आधार पर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमारा इसमें जो है स्केल के आधार पे हम इसमें मेजरमेंट्स निकालेंगे। तो फोटोग्रामेट्री वह तकनीकी है या वह विज्ञान है जिसके माध्यम से हम फोटोग्राफ्स में से जो हमारे पास फोटोग्राफ होंगे उनमें हम मेजरमेंट्स करते हैं ताकि हम एक निश्चित निर्णय पे पहुंच सकें। ठीक है, और यही फोटोग्रामेट्री यानी यही मेजरमेंट्स जब हमारे पास इतना ज़्यादा मेजरमेंट हो जाए और इतने ज़्यादा इंफॉर्मेशन हमारे पास कलेक्ट हो जाए जिसके आधार पे हमें पूरा डिटेल यानी जिस सर्वे के लिए हमने फ़ोटो खींचा हुआ है उस फोटो से हमें यदि हमें इतना जानकारी मिल जाए या इस लेवल की जानकारी मिल जाए कि जो हमारे लिए बहुत ही डिस्क्रिप्टिव इंफॉर्मेशन हो, बहुत ज़्यादा डिटेल में हो इंफॉर्मेशन, तो उसे ही हम फोटो इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन कहते हैं।
यानी कि फोटोग्रामेट्री, जिसको हिंदी में फोटोग्राफ मिति बोलते हैं। तो फोटोग्रामेट्री, फोटोग्रामेट्री की मदद से ही हमारा फोटो इंटरप्रिटेशन का प्रोसेस पूरा होगा। यानी एक डिटेल में जब हमें जानकारी हो जाएगी तो वही हमारा प्रोसेस फोटो इंटरप्रिटेशन कहलाता है, और जो नॉर्मल मेजरमेंट्स वगैरह जो हम करते हैं वो फोटोग्रामेट्री कहलाता है। अब नेक्स्ट हम इसके एडवांटेज की बात करते हैं। तो इसके लाभ क्या-क्या हैं? aerial survey से हमें लाभ क्या है? एक तो हमारी स्पीड, स्पीड मिल जाती है, बहुत तीव्र गति से हम बहुत ज़्यादा एरिया, लंबे एरिया को कवर कर सकते हैं। और हम सुदूर पॉइंट्स जो हमसे काफ़ी दूर हैं, रिमोट पॉइंट्स हैं, काफ़ी दूर पॉइंट्स हैं, उनका भी हम फोटोग्राफ्स हम ले सकते हैं, उनके बारे में भी जानकारी पता प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि जो रिमोट पॉइंट हैं उसे हम एक्सेस कर सकते हैं, वहाँ तक हम पहुँच सकते हैं। और इसमें कोई भी possibility, no possibility of omitting any fields, field data. इसका मतलब है कि जो फील्ड पर है, जो हम कभी सर्वे करते हैं तो हम जब कभी ड्राइंग बनाते हैं, मैप बनाते हैं, तो हो सकता है कोई जानकारी उसमें लिखना भूल जाएँ, लेकिन जब हम फोटोग्राफ्स खींचेंगे तो उसमें जो भी डिटेल है वहाँ पर फील्ड में वो तो आनी ही आनी है फोटो में, ठीक है। नेक्स्ट है tremendous amount of details shown. इसका मतलब है कि हम इस aerial survey में यदि हम फोटोग्राफ्स खींचते हैं तो हम जितना अपने मैनुअली जितनी डिटेल्स नहीं शो कर सकते हैं, कहीं उससे ज़्यादा, बहुत ट्रेमेंडस मतलब काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अमाउंट में डिटेल्स वहाँ पर हम शो होती हैं, ठीक है, वहाँ पर डिटेल्स शो होती हैं, ठीक है। और इसके यदि हम डिसएडवांटेज की बात करें तो जो हमने रिमोट सेंसिंग में डिसएडवांटेज पढ़ा था कि ये काफ़ी महँगा होता है, लगभग वही है, ठीक है। इसके अलावा हम इसके एडवांटेज ये भी हैं कि चाहे बड़े स्केल पर हो या छोटे स्केल पर, यानी बड़े से बड़े एरिए को हम छोटे से फोटोग्राफ में कैप्चर कर सकते हैं या फिर छोटे से एरिए को बड़े से फोटोग्राफ में कैप्चर कर सकते हैं, ठीक। तो हम इसके अब नेक्स्ट इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट है इसके यूजेस। तो यूजेस हो इसके हम करेंगे जियोग्राफिक इन्वेस्टिगेशन। इसका मतलब है भू संरचना की अवधारणा के बारे में, कहीं पर कैसा वहाँ का भू संरचना है, पहाड़ है, पर्वत है, नदी है, नाला है, जंगल है, क्या है, हम ऊपर से aerial survey के माध्यम से बहुत ही आसानी से पता कर सकते हैं। नेक्स्ट है सॉइल सर्वे। तो हम सॉइल सर्वे में भी इसका यूज करते हैं। देखिए हम सॉइल को, जैसे हमारे पास आपने सॉइल में पढ़ा होगा सी बी आर हम निकालते हैं और, अ, सॉइल बियरिंग कैपेसिटी निकालते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें पता नहीं चलेंगी इसके माध्यम से, लेकिन लगभग कलर पता चल जाएगा, मॉइस्चर कंटेंट का अंदाज़ा रफली मतलब प्रॉपर्टीज़ पता चल जाएँगी, अप्रॉक्सीमेट अगर हमें चाहिए, जैसे कलर अगर हमें पता चल गया, उसके टेक्सचर पता चल गया कि उसमें पार्टिकल्स कैसे कैसे हैं, तो हम जो मृदा हमारी मिट्टी जो है किस प्रकार की है, यानी उसका नाम क्या है, इस तरीके से हम उसको लगभग अंदाज़ा ले सकते हैं। तो एग्जैक्ट हमें तो जानकारी नहीं मिलेगी, लेकिन रफली यदि हमें कम समय में अगर रफली जानकारी चाहिए तो हम उसके लिए aerial survey use कर सकते हैं। नेक्स्ट है लैंड सर्वे। इसका मतलब है कि हम लैंड सर्वे में भी करते हैं और ज़्यादा एरिया एक साथ में कवर कर सकते हैं। लैंड सर्वे वहाँ पर जो हमारी भूमि है वो कैसी है उसके बारे में हम आइडिया ले सकते हैं। जैसे हम यूजुअली कैसे कंटूर बनाते हैं, कंटूर मैप हमने पढ़ा था सर्वेइंग वन में, तो कंटूर मैप जो बनाते हैं तो हम aerial survey की मदद से अप्रॉक्सीमेट कंटूर मैप बन जाता है। लगभग जो है हम लेवल समझ सकते हैं और उसको हम यदि ऑटोकैड में या फिर बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स आते हैं उसमें अगर उस फोटोग्राफ्स को अगर इंटरप्रेट करें, उसमें अगर सेंड करेंगे और उस पर ऑपरेट करेंगे तो हमें रेडीमेड कंटूर लाइन मिल जाते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट है टैक्स मैपिंग। इसका मतलब है कि लैंड असेसमेंट, लैंड का अगर मेजरमेंट करना है, एरिया वगैरह मेजर करना है तो हम आसानी से मेजर कर सकते हैं। एग्जैक्ट तो नहीं होता लेकिन अप्रॉक्सीमेट काफ़ी हम नज़दीक पहुँच जाते हैं। नेक्स्ट है मिलिट्री इंटेलिजेंस। इसका मतलब है कि सैन्य जो हमारा है विभाग, उसमें भी हम यूज कर सकते हैं मिलिट्री पर्पज के लिए, कहाँ पर घुसपैठ की संभावना है, कहाँ पर कैसी स्थिति है, तो हम फोटोग्राफ से समझ सकते हैं। नेक्स्ट है अर्बन एंड रीजनल डेवलपमेंट। यदि हमें कहीं शहर बसाना है, टाउन प्लानिंग अगर करना है, ये सारी चीज़ें, तो हम वहाँ से फोटोग्राफ्स यानी एरियल फोटोग्राफी की वजह से, मदद से हम कर सकते हैं कि वहाँ पर कहाँ पर शहर बस, बसाया जा सकता है या फिर कहाँ पर कितना डेवलपमेंट पॉसिबल है, ये सारी चीज़ें का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ट्रांसपोर्टेशन, यदि हमें कहीं नई सड़क बिछानी है तो हम एरियल फोटोग्राफ्स से लंबे एरिया को कवर करके देख सकते हैं कहाँ पर पहाड़ है, कहाँ पर नदी है, कैसे कैसे हम सड़क को किधर से कैसे ले जा सकते हैं, यानी साइट प्लानिंग कर सकते हैं उसका, कहाँ लेक्स हैं, उसके हिसाब से हम सड़क को इधर उधर कनेक्ट कर सकते हैं या हटा सकते हैं। नेक्स्ट है क्वांटिटी एस्टिमेट। मान लीजिए कोई पहाड़ पर्वत है, बहुत बड़ा है, तो हम फोटोग्राफ्स की मदद से, फोटोग्राफ से, जैसा कि हम बात किए कि अभी जो है हमारा कंटूर मैप बन जाता है, तो कोई बहुत बड़ा पहाड़ है, पर्वत है, तो उस पर जो है उसका जब फोटोग्राफ्स खींचते हैं और उसके लिए सॉफ्टवेयर्स में जब हम काम करेंगे तो वो कंटूर मैप बन जाता है और कंटूर मैप की मदद से हम किसी भी बड़े स्ट्रक्चर का, बड़े जो है भूभाग का हम क्वांटिटी निकाल सकते हैं। क्वांटिटी मतलब मात्रा, उसमें कितना मिट्टी है, कितना पत्थर है, मतलब ओवरऑल क्वांटिटी हम निकाल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है शोर इरोजन, यानी कि जो हमारा अपरदन होगा, कितना अपरदन हुआ है कहाँ पर, ठीक है, उस बारे में भी हम जानकारी पता कर सकते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट में कई बार आया है, इतना काफ़ी है एक शॉर्ट नोट में। ठीक है, तो बस इतना ही। और हमारे सिलेबस में भी सिर्फ इंट्रोडक्शन है aerial survey का, तो एज ए इंट्रोडक्शन इतना काफ़ी है। Thank you.